Hello and welcome guys, आज हम बनाएंगे बिल्कुल मार्केट जैसी डेयरी मिल्क थ्री टाइप की। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने 200 ग्राम वाइट कंपाउंड लिया है और 100 ग्राम डार्क कंपाउंड लिया है। जो आपको कंपाउंड मार्केट में आराम से अवेलेबल हो जाएंगे, आप कोई भी स्टोर से खरीद सकते हैं। इसे हम अच्छे से अब बारीक चॉप कर लेते हैं। रफली इसे अच्छे से चॉप कर लीजिए। देखिए मैंने सारे को चॉप कर लिया है। अब हम डबल बॉयलर मेथड से इसको मेल्ट करेंगे। मैंने एक तपेली ली है जिसमें थोड़ा सा पानी गर्म उकालने के लिए रख दिया है। इसके हम एक ऊपर माइक्रोवेव सेफ बाउल रखेंगे। आपके पास बाउल नहीं है तो आप तपेली भी रख सकते हैं, उससे हल्की सी बड़ी। अब हम सारे चॉकलेट को इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। देखिए मैंने सब चॉकलेट को ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम इसे धीरे-धीरे हिलाएंगे और इसे मेल्ट होने देंगे। आप इसे माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। माइक्रोवेव में आप थर्टी थर्टी सेकेंड करके दो तीन बार चढ़ाएंगे तो ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। देखिए मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। इसे अच्छे से मेल्ट होने दीजिएगा, इसमें कोई भी लम्स ना रहे। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ऐसे ही मिलते रहे। देखिए मेल्ट हो चुकी है, इसमें अभी थोड़े से लम्स बाकी, इसीलिए हम इसको थोड़ी सी देर और डबल बॉयलर पर ही रहने देते हैं। गैस का फ्लेम अभी ऑन ही है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। इसमें अब बिल्कुल कम लम्स दिख रहे हैं हमको, धीरे-धीरे वो भी अब हो जाएंगे। अब हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा बटर, बिल्कुल थोड़ा सा ही डाला है मैंने, थोड़ा सा बटर डाल दीजिए, अच्छे से मिला दीजिए। आप जितने अच्छे से इसको हिलाएंगे उतनी अच्छी इसमें शाइन आएगी। अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए और थोड़ी देर ब-, डबल बॉयलर पर ही इसको रहने दीजिए और अच्छे से मिक्स करते जाइए। अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा। बटर डालने के बाद ये थोड़ी सी ऐसा लगेगा जम गई है, बट उसके बाद ये वापस आप जैसे जैसे हिलाएंगे अच्छी मेल्ट हो जाएगी। बटर से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और बिल्कुल मार्केट जैसी बनकर तैयार होएगी। मैंने एक छोटी में छोटे से बाउल में थोड़ी सी निकाल ली है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। देखिए इसकी कितनी अच्छी शाइन आ गई। अच्छे से हिला लीजिए, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो अच्छे से मेल्ट भी हो जाएगी और शाइन भी आ जाएगी इसमें अच्छे से। अब अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए इसकी शाइन, ये बिल्कुल हम प्लेन वाली डेयरी मिल्क बनाएंगे, इसमें अभी हम कुछ नहीं मिलाएंगे। आपके पास किसी भी तरीके का सिलिकॉन का मोल्ड, सिलिकॉन का नहीं हो तो प्लास्टिक का मोल्ड, और वो भी नहीं हो तो मार्केट में जो चॉकलेट के साथ कभी-कभी प्लास्टिक की ट्रे वगैरह आती है वो भी ले सकते हैं। अच्छे से इसमें डाल दीजिए, अच्छे से इसको फैला दीजिए, सेट कर लीजिए। अब हम इसको 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख देते हैं। 10 मिनट में ये जमकर तैयार हो जाएगी। अब हम सेकंड ड्राई फ्रूट वाली बनाएंगे। मैंने वापस थोड़ी सी चॉकलेट को एक छोटे बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे अच्छे से हिला लिया है। अब हम बारीक चॉप्ड इसमें ड्राई फ्रूट्स मिलाएंगे। अच्छे से ड्राई फ्रूट्स मिलाइएगा, उससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और बिल्कुल मार्केट जैसी ही लगेगी। बहुत सस्ती और बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है, बिल्कुल मार्केट जैसी ही बनती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। अब हम कोई भी मोल्ट ले लेते हैं, आपके पास जो मोल्ट अवेलेबल हो आप वो ले लीजिए। उसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। अब हम इसमें चॉकलेट को ट्रांसफ़र करेंगे, थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अच्छे से इसको ट्रांसफ़र कर दीजिए। देखिए मैंने सब ट्रांसफ़र कर दिया है। इसको हम सेट कर लेते हैं और वापस फ्रीज़र में जमने के लिए इसको भी रख देते हैं 10 मिनट के लिए। अब हम लास्ट, देखिए मैंने बड़ा बाउल ही ले लिया है। जब तक आपको लगे तब तक एक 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 थोड़ा थोड़ा लीजिएगा इस, और बाकी को आप उस पर ही डबल बॉयलर पर ही रहने दीजिएगा। अब हम ओरियो वाली बना रहे हैं, इसलिए मैंने इसमें अच्छे से बारीक चॉप्ड ओरियो डाले हैं और थोड़ा सा चूरा भी डाला है ताकि उसका टेस्ट अच्छे से आ सके। चूरा इसमें मिक्स हो जाएगा तो अच्छा लगेगा, उसका टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। बिल्कुल डेयरी मिल्क का जो आता है उसमें भी यही रहता है। आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपकी डेयरी मिल्क बीच में जमने लग जाए डालते हुए ही, तो आप उसे गैस का फ्लेम ऑन कर दीजिए और डबल बॉयलर पर ही गर्म कर लीजिए वापस। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम, मेरे पास डेयरी मिल्क के ही शेप का मोल्ट था तो मैंने वो लिया है, ये प्लास्टिक का है। अब हम इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। मैंने थोड़े से ओरियो से इसको सजा दिया था ताकि ऊपर ओरियो दिखे थोड़े से।
अच्छे से फैला दीजिए पूरे में। आपके पास अगर कुछ भी अवेलेबल नहीं है तो आप एक पॉलीथीन ले लीजिए, जो बबल वाली आती है ना वो भी ले लीजिए। उसके ऊपर आप दो तीन लेयर अगर धीरे धीरे करके डालेंगे तो आपकी वो भी डेयरी मिल्क जैसी ही बनकर तैयार होएगी। अब हम इसे भी सेट होने के लिए रख देते हैं। देखिए फर्स्ट वाली जो थी हमारी वो बिल्कुल सेट हो चुकी है। देखिए कितने प्यार से और आराम से निकल रही है। देखिए इसकी शाइन भी देखिए और कितनी अच्छी लग रही है। देखिए आपको मैं सेकंड भी निकाल कर बताती हूँ। देखिए आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपकी कैसी बनी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही अब हम सारे निकाल लेते हैं। देखिए मैंने सारी निकाल ली है। अब जो इसके एक्स्ट्रा है ना उनको हम कट कर लेंगे। नहीं कट करेंगे तो भी चलेगा, पर शेप मेंटेन करने के लिए हम इसको थोड़ा सा कट कर लेते हैं। अब हम सेकेंड वाली देखिए ये भी सेट हो गई है ड्राई फ्रूट्स वाली, इसको भी हम धीरे से निकाल लेते हैं। देखिए मैंने सारी निकाल ली है। अब 10 मिनट बाद हमारी ओरियो वाली भी बनकर तैयार हो गई है। देखिए ये भी कितने प्यार से निकल गई है। इसके भी आप जो एक्स्ट्रा है वो निकाल सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बिल्कुल टेस्ट भी बिल्कुल आपको मार्केट जैसा मिलेगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारी डेयरी मिल्क बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और आपकी कैसी बनी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।